नमस्कार दोस्तों, welcome to Market Kya Lagta Hai. आज के इस video में हम डिस्कस करेंगे NIFTY और BANKNIFTY का ईओडी Setup क्या है और साथ में डिस्कस करेंगे इंट्राडे में कौन से लेवल के ऊपर Bullish और किस लेवल के नीचे Bearish देखना चाहिए। और साथ में आज हम डिस्कस करेंगे FINNIFTY, SENSEX, gold and silver का भी लेवल, जिस पे आपको कल आ, यानी उस लेवल के ऊपर Bullish या Bearish पे आपको ध्यान रखना चाहिए। साथ में all asset class breadth plus कुछ दो तीन स्टॉक भी दिखने वाले हैं कि जहां पे चार्ट Setup इंटरेस्टिंग है। और आज न्यूज़ लेटर भी हम आ, आ, देखेंगे कि न्यूज़ लेटर में क्या हमने मेंशन किया और कैसे होता है, उस पर थोड़ा डिटेल में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं NIFTY से। आज NIFTY 92 पॉइंट निगेटिव क्लोज दिया और BANKNIFTY 263 पॉइंट निगेटिव क्लोज दिया। तो क्या यहां ये निगेटिव क्लोज से ट्रेंड चेंज हुआ? सी, ये एक NIFTY यानी अगर हम डेली बेसिस पे देखें तो 0.10 ईओडी चार्ट है, एंड ऑफ the day वाला। सो 3:30 में जो भी क्लोजिंग होगा उसके बेसिस पे ही यहां पे एक्स या ओ प्लॉट होगा। ये डेली टाइम फ्रेम है। अगर हम इसी को 1 मिनट टाइम फ्रेम करें तो क्या होगा, एवरी 1 मिनट के क्लोजिंग के बेसिस पे डिसाइड होगा एक्स प्रिंट होगा या वो प्रिंट होगा। वैसे ही अगर 5 मिनट तो 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे डिसाइड होता है। सो टाइम फ्रेम डेली है, बॉक्स साइज 0.10% है, यानी एवरी क्लोजिंग का 0.1% के ऊपर या नीचे, यानी एवरी बॉक्स वैल्यू जो है वो 0.10% का है। Simple, reversal is 3। Anyway, so ये NIFTY 50 का ईओडी चार्ट है और यहां पे जो फॉर्मेशन जो हुआ है ये सॉर्ट ऑफ ट्रायंगल फॉर्मेशन हुआ है। क्यों? Because column with in column है ये, again this column is within previous column, so sort of triangle formation plus 45 degree trend line अगर आप ड्रॉ करके देख कर यहाँ पे ड्रॉ किए हैं, जो Bearish ये 45 डिग्री ट्रेंड लाइन है और ये Bullish ट्रेंड लाइन है। सो दोनों के बीच में ट्रेड हो रहा है, sort of triangle formation 45 degree triangle का है। अब जब तक इस ट्रायंगल के यानी ट्रेंड लाइन के बाहर नहीं जाता है प्राइस, तब तक आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो या एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए कि ट्रेंडिंग मूव का, ये सॉर्ट ऑफ साइडवेज मूव ही रहेगा। अब यहां से अगर डबल टॉप बाई अगर आता है, ऐसे फिलहाल अगर हम देखें तो 21,547 ये डाउन साइड काउंट जरूर ओपन है, लेकिन जब प्राइस अगर 21,750 के नीचे अगर जाता है तो पॉसिबल है एक फॉल आ जाए 540 प्लस उसके और भी नीचे। बट अगर प्राइस यहां से डबल टॉप बाई आता है तो मुझे जो दिख रहा है फर्स्ट जो रेजिस्टेंस 22,359 यानी 350 के नजदीक जा सकता है, वहां पे रिस्क रिवार्ड जरूर अफोर्डेबल है। सो 22,115 के ऊपर अगर क्लोजिंग होता है क्लोज बेसिस पे, आप ध्यान रखिएगा because EOD basis है, ईओडी चार्ट है। सो यहाँ पे 115 के 22,115 के ऊपर अगर जाता है तो पॉसिबल 22,350 और 22,629 जा सकता है। पैटर्न फेलियर लेवल क्या हो सकता है तो 21,750 जो कि Bearish लेवल है उस पर आप ध्यान रखिए। इवन अगर आप आ, 21,000 यहाँ पे अगर Bullish होता है तो 21,980 भी एनफ है, बट उस पर हम आएंगे जब एक बार Bullish ब्रेकआउट होने दो फिर उसका। फिलहाल ओवरऑल चार्ट सेटअप जो है न्यूट्रल है because triangle formation है, सो पैटर्न न्यूट्रल है, सेटअप ट्रेंड भी Bearish है, इसलिए सेटअप न्यूट्रल है। अब BANKNIFTY की बात कर लेते हैं। NIFTY बैंक के लिए जो बॉक्स वैल्यू हम यूज करते हैं ईओडी बेसिस पे डेली टाइम फ्रेम और 0.15% बॉक्स साइज। यहां पे ये एक एंकर पॉइंट आपको दिख रहा है। एंकर पॉइंट क्या होता है कि मल्टीपल टाइम्स, यानी इस एरिया में यहां से और यहां तक अगर जितना भी टाइम प्राइस जो रिविजिट किया है मैक्सिमम टाइम इस एरिया में रिविजिट किया है। सो, ये एक्ट करता है एक सॉर्ट ऑफ सपोर्ट या रेजिस्टेंस का, because price अगर इस एंकर पॉइंट के नीचे में ट्रेड हो रहा है तो ये एक रेजिस्टेंस का काम करता है। प्राइस अगर इस एंकर पॉइंट के ऊपर में ट्रेड होना शुरू करेगा सो रेजिस्टेंस जो है वो बिकम सपोर्ट और सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस हो जाता है। तो ये रेजिस्टेंस अब जब भी अगर ट्रेड ऊपर होगा तो ये सपोर्ट बन जाएगा। तो फिलहाल यहां से रेजिस्टेंस लिया प्राइस ने, यह पॉज एरिया और वहां एक आ, आ, फॉल दिया, बट आ, जो अभी जो फॉर्मेशन है ये, ये सॉर्ट ऑफ ट्रायंगल फॉर्मेशन है, इसलिए सेटअप न्यूट्रल है। Bullish ब्रेकआउट जो है सॉर्ट ऑफ आपका, यानी यहाँ पे जो दिख रहा है 47,950 के ऊपर अगर जाता है तो सॉरी 975 के ऊपर जाता है तो पॉसिबल एक Bullish ब्रेकआउट होगा। आ, तो अभी भी 47,975 के ऊपर क्लोजिंग बेसिस पे आप ध्यान रखिए, और 46,070 के नीचे अगर क्लोज होता है तो Bearish अपॉर्चुनिटी आपको दिखना चाहिए। तो ये सेटअप ओवरऑल अभी भी न्यूट्रल है। अब इंट्राडे की बात करते हैं तो इंट्राडे में विंडो में हम आए और टाइल वर्टिकल ताकि हमको सभी चार्ट देखना है। तो NIFTY का सबसे पहले हम चार्ट देखते हैं। यहां पे अगर आप देखो तो क्लियर ये एक सॉर्ट ऑफ साइडवेज मूव है, यस, बट 22,160 के ऊपर अगर जाता है तो Bullish अपॉर्चुनिटी आपको देखना चाहिए, और 22,050 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो Bearish अपॉर्चुनिटी आपको देखना चाहिए।
अब देखते हैं BANKNIFTY का आ, लेवल क्या है कल के लिए। तो BANKNIFTY का जो चार्ट सेटअप है, यस Bearish जरूर हो गया है और 46,950 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल Bullish अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए और 46,640 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो Bearish अपॉर्चुनिटी। और हाँ, 550 के नीचे अगर गया तो आपको 365 तक ये एक एरिया जो है मेजर सपोर्ट एरिया है 300 और 350, वहां तक भी आपको दिख सकता है। अब FINNIFTY की बारी है और FINNIFTY का लेवल क्या है वो देख लेते हैं। सो FINNIFTY का भी चार्ट सेटअप जरूर Bearish हो गया है और 20,800 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल Bullish अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए और 20,650 के नीचे Bearish अपॉर्चुनिटी आपको देखना चाहिए। अब देखते हैं SENSEX की, और SENSEX का जो लेवल है उस हिसाब से यह साइडवेज मूव है और यहाँ पे 72,900 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल Bullish अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। 72,700 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो Bearish अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। अब गोल्ड की बात करते हैं और यहाँ पे गोल्ड जो है यस Bullish जरूर हो गया है बट 66,450 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल एक Bullish अपॉर्चुनिटी आपको दिख सकता है। पैटर्न जो फेलियर लेवल यानी Bearish कहां से देखना चाहिए, सो 65,700 के नीचे अगर जाता है तो ही Bearish अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। अब सिल्वर की बात करते हैं और सिल्वर में यस Bullish है और प्राइस अगर six seventy five thousand, two hundred के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल एक Bullish अपॉर्चुनिटी दिख सकता है। 75,200 जो कि 75,700 और 76,300 तक जा सकता है। Bearish अपॉर्चुनिटी आपको देखना चाहिए अगर 74,400 के नीचे अगर जाता है तो Bearish अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। तो ये सिल्वर का लेवल रहा। तो इस प्रकार gold, silver, FINNIFTY, SENSEX, NIFTY और BANKNIFTY का Intraday Levels plus EOD level पे हम बात कर लिए। अब देखते हैं ऑल एसेट क्लास क्या इंडिकेट कर रहा है। तो यहाँ पे अदर एसेट क्लास का एक बार यस आ, डी स्मार्ट लाइन के अभी भी NIFTY ऊपर में ट्रेड हो रहा है। यहाँ पे डी स्मार्ट लाइन के आ, यस ऑल एसेट क्लास भी डी स्मार्ट लाइन के ऊपर में। तो जब तक NIFTY डी स्मार्ट लाइन के नीचे नहीं आता यानी 750 का जो लेवल है उसको ब्रेक नहीं करता है तब तक आ, फ्रेश पोजिशनल Bearish तो थोड़ा अभी रुकना चाहिए, बहुत जल्दबाजी होगी। हाँ, लेकिन एसेट क्लास को देखते हुए चार्ट पे ये जरूर दिख रहा है कि इक्विटी अंडर परफॉर्म कर रहा है तो पॉसिबल ये अंडर परफॉर्मेंस करे। सी अंडर परफॉर्मेंस कर रहा है, आउट परफॉर्मेंस में जब कन्वर्ट होगा फिर आपको Bullish अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए। तो ये आपका ऑल एसेट क्लास की बात रही, अब OpenInterest की बात कर लेते हैं तो Opstra में हम आके OpenInterest पे क्लिक करते हैं तो 22,000 और 22,550 इवन सॉरी ये 22,500, सो 22,000 और 22,500 ये दो रेंज है जहां पे 22,000 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिख रहा है और 22,500 एक रेजिस्टेंस दिख रहा है। सो जब तक 22,000 नहीं ब्रेक करता है तब तक फर्दर डाउनसाइड मूव थोड़ा मुश्किल दिख रहा है। हो सकता है कि 22,000 से फिर से बाउंस बैक ले और आ, वहां से फिर एक आ, फिर से मूव दे 22,500 की तरफ। तो फिलहाल जो रेंज है एक बड़ा रेंज है 22,000 और 22,500। दोस्तों अगर आपको मालूम हो गया, because अगर आप Definedge Securities के या आप कोई भी TradePoint इवन सॉल्यूशंस के भी अगर आप यूजर है Definedge के अगर यूजर्स है तो आपको एवरी वीक एक न्यूज़लेटर जाता है और वो न्यूज़लेटर यहाँ आप जाके देख सकते हो। तो हम insight dot Definedge securities dot com अगर हम लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपका लॉगिन हो गया और न्यूज़लेटर में हम गए। सो, यहाँ पे न्यूज़लेटर एवरी वीक का न्यूज़लेटर अपलोड होता है। अब रिसेंट जो न्यूज़लेटर है जो हमने ट्वेंटी थर्ड को अपलोड किया था, तो एक बार हम देख लेते हैं कि इसका आ, आ, कैसा है। और यस आ, ये एक है week of mutual fund glory, यानी म्यूचुअल फंड के इसमें, उसके बाद NIFTY का एक ओवरव्यू जहां पे आपको देखना चाहिए कि 45 डिग्री ट्रेंड लाइन 21,750 के ऊपर आ, नीचे यानी Bearish 21,550 तक जा सकता है, 22,400 के ऊपर यानी 22,800। तो ये आपका लेवल रहा। कौन सा सपोर्ट और रेजिस्टेंस आपको इमीडिएट दिख रहा है इस पे हुआ। NIFTY बैंक का भी लेवल उस पर बात किया कि एक परसेंट ब्रेथ क्या होता है, प्लस ये चार्ट का analysis कि नीचे भी आएगा तो कहाँ तक आ सकता है, प्लस ये NIFTY 500 ब्रॉडर मार्केट का ये क्या इंडिकेट कर रहा है, तो इस पे हम लोग थोड़ा राइटअप लिखते हैं हमारे यानी पूरी टीम जो रिसर्च की ये, plus the chart displayed below capture, यानी यहाँ पे जो ऑल एसेट क्लास हम बात करते हैं ये आ, इस पे आ, थोड़ा डिटेल में डिस्कशन होता है कि यहाँ डिटेल में आ, देते हैं कि क्या हो रहा है और क्या होना चाहिए आ, इसके बाद का। आ, उसके बाद टॉप ईगल स्टॉक, ये जो स्टॉक जो है ये इसका आ, इस पे हम कभी ईगल पे बात करेंगे, बट ये दिखाता है ये जो 15 स्टॉक है ये इंटरेस्टिंग पैटर्न फॉर्मेशन हुआ है, इंटरेस्टिंग सेटअप है ऑन डेली टाइम फ्रेम, जो कि Bullish अपॉर्चुनिटी आपको दिख सकता है। तो ये एक इस पे हम कभी video बनाएंगे तो हम आपको बात करेंगे। रेयर पैटर्न यानी जहां पे ट्रायंगल हो सकता है, ब्रॉडनिंग फॉर्मेशन, अब जो पीएनएफ मालूम है उसके लिए हम बता रहे हैं, आ, या क्वार्टरपल हो सकता है, ट्रिपल टॉप हो सकता है, मल्टी कॉलम हो सकते हैं। तो ये सब जो है स्टॉक जो है आते हैं रेयर पैटर्न में। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये सभी स्टॉक सॉर्ट ऑफ ट्रायंगल में यानी कंसोलिडेशन ब्रेकआउट है। सो कंसोलिडेशन के बाद का जो ब्रेकआउट होगा वो पॉसिबल कि यहाँ कि ये एक अच्छा खासा ब्रेकआउट हो सकता है।
तो ये एक, अ, स्टॉक का लिस्ट रहता है जहां से आप देख सकते हो। प्लस हाँ दोस्तों, ये, अ, न्यूज़लेटर में से याद आ गया कि, अ, होली का ऑफर चालू है और होप आपने ऑलरेडी ये कूपन कोड यूज किया होगा, होली 15 और 15% डिस्काउंट ले लिया होगा प्रो प्रोडक्ट के लिए, जैसा हमने लास्ट video में ये डिस्कस भी किया था। अगर आपने नहीं किया है तो जरूर जाके कीजिए, because इसका लास्ट डेट आज ही है 26 March 2024 और आज, आ, आ, 12 बजे रात में ये खत्म हो जाएगा। तो उसके पहले जल्दी जाइए और जाके, आ, सब्सक्राइब कीजिए और इसमें 15% आ, डिस्काउंट आप आ, ले सकते हैं होली 15 यूज करके। आ, उसके बाद ये सेक्टर analysis हम करते हैं और सेक्टर analysis में कि कौन सा सेक्टर जो है लास्ट, आ, यानी ब्रेथ के हिसाब से प्लस आरएस के हिसाब से कौन सा सेक्टर जो इंटरेस्टिंग दिख रहा है। अब यहाँ पे जो और उसके बाद, आ, कुछ स्टॉक जो चार्ट आइडिया, जैसे यहाँ जाइडस लाइफ, अब यहाँ पे अगर आप देखो तो ट्रिपल टॉप बाई है, अप ट्रेंड है, 10 एसएमए के ऊपर में है, काउंट जो है यहाँ ओपन है और ये सब डिटेल्स में ये डिस्क्रिप्शन देते हैं कि क्या-क्या हम लोग देखे हैं। अब यहाँ पे जायडस है यानी आउट परफॉर्मेंस दिख रहा है एफएनओ सेगमेंट में कंपेयर टू NIFTY 50, ये क्लियर आउट परफॉर्मर है। अगर आप आरएस चार्ट जाके देखोगे तो, और जाइडस लाइफ अगर आज देखोगे तो ऑलमोस्ट I think, अ, अ, 2-3% ये अप भी था। आ, प्लस अगर चोला फाइनेंस, अब चोला फाइनेंस अगर आप देखो तो क्लियर डाउन ट्रेंड में। अब आपके माइंड में होगा क्या है, क्यों सेलेक्ट किया, तो देखो ये एक पैटर्न रिटेस्ट है, तो ऐसा नहीं है आ, आ, जो टाइप ऑफ Trading होता है, ब्रेकआउट भी Trading होता है, आपका सपोर्ट का अगर कोई सपोर्ट लवर है तो उस सपोर्ट पे जब स्टॉक आता है तो उसके यहाँ पे अगर हम देखें तो Bullish पैटर्न रिटेस्ट, वो उसके बाद ट्रेंड फॉलोइंग भी होता है, कंटिन्यूशन पैटर्न, ये बहुत सारे मेथड होते हैं। बट एनीवे ये जो यहाँ पे जो दिख रहा है Bullish पैटर्न, यानी सेम एरिया में प्राइस जो है रिटेस्ट किया और उसके बाद ये अपसाइड हुआ। अब फिर से प्राइस ने यहाँ पे रिटेस्ट किया और पॉसिबिलिटी है कि यहाँ से एक अपसाइड हो। और ये स्टॉक भी आज चोला फाइनेंस की अगर हम बात करें तो एक आई, I think 2-3% जरूर ये अप था। एक बार, अ, चोला फाइनेंस का हम देख लेते हैं। यस, 2.37% आज अप क्लोज दिया। पैटर्न फेलियर लेवल यहाँ पे हम मेंशन करते हैं कि क्लोज बिलो अगर 1044 आता है तो आपका पैटर्न फेल हो जाएगा। अब अनदर स्टॉक जो हमने कवर किया था टाइम टेक्नो, टाइम टेक्नो में ये 1% का चार्ट था। 1% मतलब short of medium term, short to medium term आप, अ, पकड़ के चलो। 0.25% अगर बॉक्स साइज अगर हम यूज करते हैं ना तो इसका मतलब है ये शॉर्ट टर्म के लिए, मीडियम टर्म नहीं, शॉर्ट टर्म में आपका हो जाएगा। तो यहां पे टाइम टेक्नो में क्लियर जब भी प्राइस सपोर्ट लिया है मूविंग एवरेज के नजदीक तो ये एक बाउंस दिया है। मूविंग एवरेज के नजदीक सपोर्ट लिया, एक अप ट्रेंड, फिर से मूविंग एवरेज के नजदीक सपोर्ट लिया, एक up trend, again price moving average के नजदीक सपोर्ट लिया यहां पे, तो पॉसिबिलिटी है कि ये एक Bullish यानी अप ट्रेंड आए, Bullish अप मूव है।
और उसके बाद ये Bullish ABC formation plus two O at same level है, तो ये एक पैटर्न है। और उसके बाद अगर आज अगर टाइम टेक्नो का अगर आप चार्ट देखो तो ऑलमोस्ट 14% ये अप है, और 1% का अगर आप चार्ट देखो तो 317 ये चार्ट था जहां कि यहां से ऑलमोस्ट 14% के करीब में आज क्लोजिंग दिया है अपसाइड। तो ये इस तरह से ये, उसके बाद Bearish एम्फेसिस जो है, यानी यहाँ पे ये अप मूव साइडवेज फिर से डाउन मूव अगर ब्रेकआउट अगर आता है किस लेवल के नीचे आपको देखना चाहिए, क्या पैटर्न फेलियर लेवल है, ये सब पे बात करते हैं। एस बी आई एन जो कि दिख रहा है कि पॉसिबिलिटी है अगर डाउन साइड अगर आता है यहाँ डबल बॉटम सेल, तो ये एक अपॉर्चुनिटी है। प्लस एक फंडामेंटल यानी टेक्नो फंडा एक कॉल आता है जैसे मैनकाइंड आ, ये स्टॉक जो कि फंडामेंटल क्या क्या इसमें दिख रहा है, क्या ये स्ट्रांग है फंडामेंटल में इसका, प्लस टेक्निकल पे भी अगर जो स्ट्रांग है इस पे डिस्कशन यानी राइटअप रहता है। आ, उसके बाद एक जो आ, यस आ, ये जो ऑप्शन गुरुकुल और आ, है आ, आ, जो लास्ट video में भी हमने डिस्कस किया था, अगर आपको आ, ऑप्शन या पॉइंट एंड फिगर के कोर्स चाहिए तो सी होली 15 ये भी 15% इस पे भी अभी ऑफर चालू है, तो आप जाके कूपन कोड यूज करके कर सकते हैं। फिलहाल तो ये यहाँ पे गुरुकुल का ये है। उसके बाद ये what are pocket pivot, तो ये एक आ, रहता है जहाँ पे आपको इसमें आ, आ, एक साइकोलॉजिकल प्लस नॉलेज किस तरह कौन सा यूज करना चाहिए, कम यानी बहुत कुछ यहाँ पे इस इसमें रहता है। तो आ, ये ओवरऑल ये एक आ, पूरा रहता है आपका यहाँ पे गुरुकुल जो हमने डिस्कस किया, ये आपका प्लस पाठशाला आपका भी है 13 से 23 अप्रैल 2024 है, यानी 13 से 23 अगर आप चाहते हैं कि आ, यानी इस अपने नॉलेज को और शार्प करना तो आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं। और अगर आप Definedge Securities में हैं तो आपको और बेनिफिट भी मिलता है। सो ये डिटेल रहता है एक न्यूज़लेटर, और ये सभी न्यूज़लेटर, ये जो न्यूज़लेटर है जितने भी हमारे यूजर्स हैं वो सबको फ्रीली अवेलेबल रहता है, जो प्रो यूजर है दोस्तों, ये ध्यान रखना है, फ्री यूजर नहीं, प्रो यूजर के लिए। तो अगर इवन अगर आपके पास Definedge Securities के DEMAT अकाउंट है तो भी आपके ये फ्रीली अवेलेबल। तो डिटेल में डिस्कशन, कोई रिकमेंडेशन नहीं, आपका नॉलेज इन्हांस करने की कोशिश होती है। फिलहाल video का लेंथ तो बहुत ज़्यादा हो गया है, बट दो हम एक स्टॉक जो कि हम डिस्कस करेंगे, एक जो स्टॉक है अगर पॉलीकैब देखे तो ये एक इंटरेस्टिंग चार्ट मुझे दिख रहा है। अभी यहाँ पे प्राइस जो है एक अच्छा फॉल आया, उसके बाद ये जो फॉर्मेशन जो हुआ है 100% पोल फॉलो थ्रू का, जो कि एक रिवर्सल पैटर्न है और पॉसिबल 5300 तक ये अपसाइड दिख रहा है। अगर हम आ, ये यस 5300 रेजिस्टेंस भी आया और ये काउंट भी है। पैटर्न फेलियर लेवल बिलो 4899 है, सो रिस्क रिवार्ड इसमें फेवरेबल दिख रहा है, तो इस पे आप नजर रखिए। पॉलीकैब जो कि Bullish अपॉर्चुनिटी यहाँ पे दिख रहा है। अनदर एम्फेसिस तो हमने डिस्कस भी किया था। पूना वाला आ, अगर हम बात करें, ये भी चार्ट मुझे इंटरेस्टिंग दिख रहा है। प्राइस एक अप ट्रेंड, उसके बाद कंसोलिडेशन फेज में गया। अगर आप 45 डिग्री ट्रेंड लाइन ड्रॉ करो तो ये एक क्लियर 100% पोल 511 एक दिख रहा है। Pattern failure level four below 460, even 1% पे भी ये एक clear up trend price moving average के नज़दीक, सेम जैसे हमने आ, बताया था कि मूविंग एवरेज के नज़दीक जब भी जाता है तो एक अप से, मूविंग एवरेज के नज़दीक एक अपवर्ड में, अगेन मूविंग एवरेज के नज़दीक सपोर्ट लिया है डबल टॉप बाई, तो क्या अपसाइड जा सकता है, पॉसिबिलिटी है। यहाँ पे 100% पोल भी 3% का अगर चार्ट देखें ये भी एक क्लियर अप ट्रेंड में है, तो 0.25% पे ये मुझे इंटरेस्टिंग दिख रहा है। बिलो 460 पैटर्न फील हो जाएगा, तो ये इस पे आप नजर रखिए। प्लस एक दो स्टॉक जो OFSS, यहाँ पे भी आपको नजर रखना चाहिए। एक एवरी डिक्लाइन पे ये आपको OFSS जो स्टॉक है एवरी डिक्लाइन पे दिख रहा है कि लेना चाहिए। होप आपको ये video पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Thank you so much.